ओके, क्वेश्चन नंबर हमारा 8 है। ए पोल 15 मीटर लॉन्ग, एक पोल है जो 15 मीटर लॉन्ग है, रीसेट अगेंस्ट वर्टिकल वॉल। एक यहाँ मैं डायग्राम बना दे रहा हूँ, ये एक दीवार है और कोई पोल था, ऐसे गिरा आके इस तरीके से आ रहा है, हम्म, ठीक है ना, थोड़ा पोल गिरने से टेढ़ा भी हो गया लगता है। तो हमारे पास ये ए, ये बी और ये सी, ये वॉल है जिसको हमने एक्स मान लिया, ठीक। कह रहा है कि, अ, एंगल ऑफ 60 डिग्री, जब ये गिरा है पोल तो इसने यहाँ पर 60 डिग्री बनाया, और ये जानते हैं आप जब दीवार खड़ी होगी तो 90 डिग्री पर ही होगी, दीवार तो भाई सीधी बनाई जाएगी ना, ठीक। और ये पोल इस तरीके से आ गया, ये है भैया अपना पोल। लगता है तूफान उफान आ गया होगा तो सटक गया ये, इसमें गिर गया के, ठीक है। और पोल की जो लंबाई जो है वो है 15 मीटर, ठीक। हमको दो चीज़ निकालनी है, एक तो X, how long up the wall with the pole reach, जहाँ तक पोल पहुँचा है, how long for, uh, the foot of the pole from the wall, यानी ये वाई, ये भी निकालना है, ठीक है ना। चलिए, आपने क्वेश्चन तो आपने नोट कर लिया होगा, है ना, आपकी बुक में भी है। तो हमने इसको ये बना लिया यहाँ पे पंडित बद्री प्रसाद हर बोले, इनकी फिर जरूरत पड़ रही है इनकी, ठीक। तो भाई हमारे पास the height of wall X निकालनी है और away from the foot wall, ये निकालना डिस्टेंस हमको। तो हाइट ऑफ वॉल निकालने के लिए हमने जैसे लिया है एक्स माना है, तो इनमें से हम कौन सा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो लेंगे, ये मेन चीज़ है। अगर साइन लिया हमने तो पी परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस हमको मिल रहा है, यानी हम यहाँ पर साइन कितना डिग्री है, 60 degree equal A C upon A B कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि पी अपॉन एच है हमारे पास, हमको दिया हुआ है, है ना, बात समझ रहे हैं। यानी जो, जो चीज़ आपको निकालनी है वो भी है और जो आपको गिवन है वो भी है। साइन 60 की वैल्यू आपको ध्यान रखनी है कितनी होती है, under root three by two. P क्या माना हमने, एक्स, और एच कितना है 15, तो ये हो जाएगा two x equal fifteen under root three. तो x equal fifteen into one point seven three two, ये वैल्यू होती है किसकी, अंडर रूट थ्री की, बाई टू। फ्रेम में है ये। हम्म।
ठीक है ना। जब आप इसको मल्टीपल करेंगे तीस, ट्वेंटी फाइव, ये आएगा twenty five point nine nine eight nine nine eight zero है ना, उसमें दिख रहा है। और अगर उसको हम बाई ट्वेंटी नाइन, नहीं नहीं नाइन एट जीरो आना चाहिए बाई टू, यह जाएगा ट्वेल्व पॉइंट नाइन नाइन। इसका चेक कर लीजिएगा आंसर। ये भैया नाइन लिखा है, ये फोर है, समझे आप इसको, twelve point nine nine metre. Okay, note down करें इसको फटाफट। ओके, अगला देखते हैं। ये कॉस ले लिया हमने इसमें, देखें कॉस क्यों लिया है, क्योंकि बेस अपॉन हाइपोटेनस, बेस क्या है, वाई हमें निकालना है, हाइपोटेनस हमको दिया हुआ है, तो जो हमको निकालना रहेगा, ठीक है ना, कोशिश करें वो हमेशा इस तरीके से ही लिखा जाए। ओके, कॉस सिक्सटी की value one by two, B base कितना क्या है, वाई, वाई यानी away from foot of wall, और hypotenuse fifteen, cross multiply two y equal fifteen, y equal fifteen by two, seven point five metre चलेगा। नोट करें इसको। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा आया है नाइन। नाइन में देखिए, देखते हैं क्वेश्चन नाइन में हमसे कह रहा है कि एक ट्रायंगल है, डायग्राम दिया हुआ है बुक में, ये फोर्टी सेंटीमीटर है, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर है, बी एंगल नाइन्टी है और थीटा निकालना है हमको, ये थीटा है कितना ये, ठीक है ना। तो हमको दिया है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर दिया हुआ हमको, और हमको दिया है हाइपोटेनस, ठीक है ना। तो एक काम करते हैं हम लोग, तो यानी साइन, अभी थीटा लेते हैं, कह रहा थीटा की वैल्यू कितनी है। ओके, तो क्या है हमारे पास, A B upon A C P upon H. तो ए बी कितना है ट्वेंटी, ये फोर्टी, कैंसिल आउट हुआ वन बाई टू, यानी sine theta one by two की वैल्यू होती है थर्टी डिग्री। नोट डाउन करें इसको।